रजत सिंह हमारे संवाददाता मनीष सिसोदिया से बातचीत कर रहे थे। BJP और Congress पर मनीष ने ये आरोप लगाया है। तो बिजली पर जारी बवाल को लेकर Congress के नेता Haroon Yusuf ने यह कहा है कि झूठ बोल रहे हैं Arvind Kejriwal.
हमारे साथ Congress विधायक दल के नेता Haroon Yusuf साहब मौजूद हैं। इन्हीं से हम एक बार जान लेते हैं कि सर, एक नया आरोप Arvind Kejriwal ने आप लोगों पर लगाया है कि Congress और BJP ने रोक लिया, वरना subsidy September तक जारी रहती।
देखिए, आरोपों को तो हम झेलते आ रहे हैं जब से ये आम आदमी पार्टी बनी है, क्योंकि आरोप लगाना, झूठ बोलना ये आम आदमी पार्टी का रोज़ का शेवा बन गया है। जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि हमने जो चौबीस हज़ार लोगों को हमने रिबेट देने का फैसला किया था, वो पहले से ही गैर कानूनी था। अगर हर पॉलिटिकल पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को, अपने समर्थकों को इस तरह के फ़ायदे पहुंचाने लगेगी, तो मैं समझता हूं फिर कॉमन मैन जो किसी पार्टी से नहीं जुड़ा है और डेमोक्रेसी में विश्वास रख के वोट देता है, सबसे ज़्यादा घाटे में तो वो लोग रहेंगे। और जो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने रोक लगाई है, मैं समझता हूं कि ये एक बड़ा वेलकमिंग स्टेप है, क्योंकि जब ऐसे लोग सत्ता में आ जाएं जो संविधान की इज्जत ना करते हों, तो ऐसे वक्त में कोर्ट्स ही हैं जो उस रास्ते को सही कर सकते हैं।
मतलब आप मानते हैं कि कोर्ट का जो फैसला था वो पूरी तरीके से सर्वमान्य है, सही है?
बिल्कुल सही है। इसलिए सही है कि आप खाली एक पार्टी के सपोर्टर्स को जो जिन्होंने आंदोलन में साथ दिया उनको आप बेनिफिट पहुंचा रहे हो, जो बाकी दिल्ली के लाखों कंज्यूमर्स हैं उनका क्या होगा? अगर करना है तो सबका करते। और जहां तक subsidy की बात है, subsidy भी जो है वो इकतीस मार्च तक के लिए दी गई थी।
ये एक आरोप भी लगाया उन्होंने, उनका साफ तौर पर कहना है कि Congress और BJP ने होने नहीं दिया, वरना subsidy September 2014 तक की दी जाती। क्या वोट अकाउंट में इसका कोई प्रावधान था? क्या आप, क्योंकि विधानसभा में भी थे, इस बात की कोई जानकारी आपको थी?
देखिए, जो एप्रोप्रिएशन बिल विधानसभा में पास कराया गया था, जिसको Congress ने पूरा समर्थन दिया था, लोकपाल बिल पेश ना होने के बाद, चूँकि लोकपाल बिल भी वो असंवैधानिक तरीके से ला रहे थे, उस वक्त जब एप्रोप्रिएशन बिल subsidy का आया तो वो इकतीस मार्च तक के लिए था।